नमस्कार, myself Dr. K.S. Meena, Department of Chemistry, MLV Government College Bhilwara. आज का हमारा टॉपिक है heat of neutralization. Heat of neutralization का मतलब ये होता है सिंपली में कि जब भी कभी एसिड और बेस को मिलाया जाता है तो साल्ट बनता है, जल बनता है, प्लस कुछ ऊर्जा बाहर निकलती है, उसे कहते हैं हम उदासीनीकरण अभिक्रिया। अब यहाँ पर अगर हम Thermodynamics के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं तो जब भी अम्ल और क्षार को मिलाया जाएगा, माने एसिड बेस को मिलाया जाता है, तो उनकी जलीय विलयन में कुछ उष्मा बाहर निकलती है, उस उदा, उस उष्मा को हम बोलते हैं उदासीनीकरण उष्मा। तो एक ग्राम तुल्यांक अम्ल और एक ग्राम तुल्यांक क्षार जब तनु विलयन में पूर्ण उदासीनीकरण करने पर, माने एक दूसरे को उदासीन तब कर देते हैं, तो उत्पन्न उष्मा को उदासीनीकरण उष्मा कहते हैं। जैसे ताप व एक वायुमंडलीय दाब पर एक ग्राम तुल्यांक का एक ग्राम तुल्यांक द्वारा तनु जलीय विलयन में उदासीनीकरण करने पर उष्मा उत्पन्न होती है। जैसे HCl plus NaOH equal to NaCl और H2O, साथ में जो डेल्टा H0 जो होती है वो माइनस सत्तावन पॉइंट दो किलो जूल पर मोल होती है। सामान्य परिस्थितियों में देखिए तो ये प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार में ये अभिक्रिया संपन्न करवाई जाती है कि उष्मा का मान जो उत्पन्न होता है का मान लगभग समान होता है, जबकि प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार में जलीय विलयन जब बनाया जाता है तो वो आयनित अवस्था में मिलते हैं। जैसे H, HCl है तो H aqueous, Cl aqueous, Na aqueous, OH aqueous, Na plus Cl aqueous state में मिलने के कारण ये अभिक्रिया थोड़ी फास्ट होती है। अतः ताप दाब में किसी भी प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के लिए उदासीन उष्मा का मान लगभग समान होता है, क्योंकि सभी अभिक्रियाओं में अनंत और क्रिया द्वारा जल प्राप्त होता है। इस अभिक्रिया को जल को संभवन उष्मा भी कहा जाता है कि जितनी उष्मा यूज की जाती है वो संभवन उष्मा के बराबर होती है। अतः उदासीनीकरण अभिक्रिया किसी प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार, दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार, दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार मानी कॉम्बिनेशन हो सकता है, प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार और प्रबल दुर्बल दुर्बल प्रबल दुर्बल प्रबल जो कॉम्बिनेशन हो सकता है कि जो उदासीन अभिक्रिया का मान होता है वो कम होता जाता है। जैसे जैसे हम दुर्बल दुर्बल प्लस दुर्बल अगर करेंगे तो उदासीनीकरण उष्मा का मान कम प्राप्त होता है। उसका रीजन ये माना जाता है कि वो अनआयनित अवस्था में मिलते हैं, क्योंकि वो आयनित नहीं हो पाते हैं। तो दुर्बल अम्ल दुर्बल क्षार द्वारा जब अभिक्रिया होती है तो आयनन नहीं हो पाता है और उदासीनीकरण उष्मा कुछ भाग उसमें आयनन करने में खर्च हो जाता है और अखर्च होने के कारण जो उदासीनीकरण उष्मा का मान होता है वो बदल जाता है। जैसे एसिटिक एसिड और सोडियम हाइपोऑक्साइड, हाइपोऑक्साइड की प्रबल अभिक्रिया करवाई जाती है, C S three C W H N A P H के साथ अभिक्रिया कराई जाती है, एन ए ओ एच है, सॉरी, एन ए ओ एच के साथ अभिक्रिया जाए तो एन ए के साथ जुड़ जाएगा और जल बना लेता है और माइनस पचपन पॉइंट तेईस kilo joule energy delta H enthalpy परिवर्तन होता है। दोनों ही अभी उष्माओं का अंतर दुर्बल अम्ल में आयनन में खर्च हो जाता है। अतः प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार की अभिक्रिया कराई N A O H, N H four O H और एच सी एल के ऊपर, तो एन एच फोर सी एल बन गया और जल बन गया। तो यहाँ पर जो डेल्टा एच जो है वो माइनस इक्यावन point three four kilo joule पर मोल है। तो दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार बहुत डाइल्यूट सॉल्यूशन हो गया कि मध्य अभिक्रिया करना उदासीन उष्मा का मान जो आता है वो बहुत ही कम होता है, जिसको कह सकते हैं कि आयनन, वो जो ऊर्जा होती है वो सारी की सारी ऊर्जा किसमें, आयनन में खर्च हो जाती है। आयनन कैसे होता है, यानी कि या तो बंध टूटता है या बंध नया बंध बनता है। तो इसको बंध को तोड़ने के लिए, किसी भी बॉन्ड को तोड़ने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसको हम डिफाइन करते हैं बॉन्ड एनर्जी से, या बॉन्ड और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। बॉन्ड को तोड़ने की, बंध बनने पर जितनी ऊर्जा प्रयुक्त होती है उतनी ही तोड़ने में खर्च करनी पड़ती है। तो बंध वियोजन ऊर्जा और रासायनिक आंकड़ों के द्वारा परिकलन and dissociation energy and calculation of the thermochemical data. तो सामान्य परिस्थितियों में देखते हैं कि रासायनिक बंध के निर्माण में ऊर्जा मुक्त होती है और किसी भी गैसीय अवस्था में हाइड्रोजन के दो परमाणु मिलकर एक अणु बनाते हैं तो 436 किलो जूल पर मोल ऊर्जा मुक्त होती है। इसी प्रकार हाइड्रोजन के अणु को परमाणु में परिवर्तित करते हैं तो आपको उल्टा करना पड़ेगा, माने कि यहाँ पर 436 किलो जूल जो एनर्जी है ये किलो जूल प्रति मोल एनर्जी देनी पड़ेगी, तब जाके H2, H और H में परिवर्तित होगा, ताकि एक रासायनिक बंध का वियोजन हो सके। इस अभिक्रिया को बंध ऊर्जा, बंध वियोजन ऊर्जा या संभवन ऊर्जा लगभग बराबर होती है, क्योंकि प्रक्रम स्थिर दाब पर किया जाता है। अतः इस जो ऊर्जा का मान होता है, इस ऊर्जा के मान को हम बॉन्ड एंथैल्पी भी कहते हैं। जो स्थिर दाब पर अगर हम संपन्न कर रहे हैं तो उसको स्थिर, इसको बॉन्ड, बॉन्ड एंथैल्पी, जो बॉन्ड एनर्जी है उसको बॉन्ड एंथैल्पी द्वारा डिनोट करते हैं। जैसे डी परमाणु अणु में बंध ऊर्जा बंध वियोजन ऊर्जा के समान होती है, किंतु बहु परमाणु अणु है, बंध ऊर्जा बंध वियोजन ऊर्जा अलग अलग होती है। जैसे जल के दो अणु हैं में दो बंध पाए जाते हैं, उसके जैसे एच ओ एच या इसको कहते हैं ओ एच एच, तो इसके ऊपर जो एनर्जी होगी वो ये होगी, माने कि एच ओ और इसको ओ में चेंज कर रहे हैं, एच ओ एच बॉन्ड टूटता है तो ये ऊर्जा। इस प्रकार बंध वियोजन ऊर्जा हाइड्रोक्सिल ग्रुप में बंध वियोजन ऊर्जा कहलाती है। माने हाइड्रोक्सिल ग्रुप को जब भी तोड़ रहे हैं तो उस समय जो ऊर्जा हाइड्रोक्सिल अतः अंत में अत को परमाणु में विघटित करने के लिए कुछ ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसे बंध ऊर्जा। सिंपल सी डेफिनेशन है, जब भी कोई परमाणु में बंध बनता है तो जितनी ऊर्जा मुक्त होती है उसे बंध ऊर्जा कहते हैं। अर्थात जब भी उस बंध को तोड़ना होगा तो तोड़ते समय जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे बंध ऊर्जा कहते हैं। मानी वहां डिसोसिएशन बॉन्ड एनर्जी विघटन बंध ऊर्जा बोल दीजिए और वहां बंध ऊर्जा बोल दीजिए। किसी अणु में बंध विशेष को बंध ऊर्जा ज्ञात करने के लिए क्या फॉर्मूला होता है, तो उसके लिए विभिन्न वियोजन पदों में आवश्यक ऊर्जा का औसत परिकलन करते हैं। इस प्रकार जल के अणु में चार सौ अट्ठानवे और 430 डिवाइडेड बाई टू तो चार सौ चौसठ किलो जूल पर मोल एनर्जी इसकी बॉन्ड एनर्जी होती है। इसी प्रकार मेथेन में, अमोनिया में किसी भी प्रकार की बंध की हम कैलकुलेशन करते हैं तो जनरली यही करते हैं, जैसे C H bond, N H bond इनकी जो निकाला और तीन से डिवाइड कर दिया तो ये बॉन्ड एनर्जी इसकी एच एच के बीच में इतनी होती है, एच एफ है कैलकुलेटिव वैल्यू है, एच सी एल के बीच में इतनी, एच बी आर में इतनी, ओ एच में इतनी होती है। तो यानी जैसे जैसे हम देख रहे हैं कि जैसा बंद होगा वैसी उसकी ऊर्जा, जैसे सिंगल बॉन्ड में एक सौ अड़तीस है, लेकिन ओ डबल बॉन्ड है चार सौ तिरानवे पॉइंट सात किलो जूल पर मोल रहेगी। तो जैसे जैसे उसकी चेंज होती जाएगी वैसे वैसे बॉन्ड एनर्जी इस तरह ये सारे बॉन्ड के लिए जो बॉन्ड एनर्जी या बॉन्ड एंथैल्पी भी मैं कह सकता हूं ये दी जाती है। तो एप्लीकेशन ऑफ बॉन्ड एनर्जी, अभिक्रिया की एंथैल्पी इसके द्वारा कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि अभिकारक और उत्पाद की सांद्रता ज्ञात हो तो बंध ऊर्जा की सहायता से अभिक्रिया ऊष्मा ज्ञात की जाती है। तो जैसे अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया ऊष्मा का परिकलन करना है, तो यदि बंध ऊर्जा इतनी और इतनी है तो हाइड्रोजन के लिए बंध ऊर्जा सी वन सी वन के बंध ऊर्जा, सी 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 एल की बंध ऊर्जा, एच सी एल की बंध ऊर्जा, इनको जोड़ दिया तो ये बंध ऊर्जा इसके लिए निकल के आ गई एक सौ एक किलो जूल पर मोल। अब वो दूसरी होती है calculation of the heat of formation, संभवन ऊष्मा। यदि किसी यौगिक में उपस्थित बंध की ऊर्जाओं का मान ज्ञात हो तो उसके संभवन ऊष्मा की परिकलन किया जा सकता है। जैसे यदि यह बंध है 435 और चार सौ निवासी और इसी ऊर्ध्वपातन ऊष्मा इतनी है तो एसीटोन की संभवन ऊष्मा ज्ञात करनी है तो बंध ऊर्जा इतनी इतनी है तो एसीटोन की संभवन ऊष्मा थ्री सी जी मतलब तीन कार्बन छह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर के ये बनता है। तो इसके लिए इसके लिए वियोजन ऊर्जा, इसके लिए बंध ऊर्जा अलग। तो डिटर्मिनेशन ऑफ द जो नेक्स्ट टॉपिक है अनुनाद ऊर्जा का निर्धारण है, determination of the resonance energy. सामान्यतः यौगिक में बंध ऊर्जा के आधार पर परिकलन की संभवन ऊर्जा के मान में प्रायोगिक रूप से हम इसको अनुनाद ऊर्जा का द्वारा का भी निर्धारण कर सकते हैं। किंतु किसी भी यौगिक में अणु में अनुनाद पाया जाने पर दो भिन्न भिन्न मान होते हैं कि संभवन ऊष्मा के प्रायोगिक मान अलग प्राप्त होगा और परिकलित मान अलग होगा। तो अंतर को जो योग दोनों का जो अंतर है वो अनुनाद ऊर्जा कहलाती है, माने एक्चुअली उसकी एनर्जी कितनी खर्च हुई और कितना प्रयोग द्वारा प्रमाणित तो परिकलित। अनुनाद ऊर्जा मान यौगिक के अणु के स्थायित्व पर निर्भर प्रदर्शित करता है। तो बेंजीन में केकुले संरचना के आधार पर अनुनाद ऊर्जा परिकलन करते हैं हम, तो बंध की अलग अलग इसमें इतनी है, इसमें इतनी है, तो इस आधार पर हम देखते हैं कि ये जैसे बेंजीन स्ट्रक्चर है, ये छह कार्बन और छह हाइड्रोजन होते हैं, लेकिन बॉन्ड सारे अलग अलग होने के कारण इनकी सिंगल बॉन्ड की डिसोसिएशन एनर्जी अलग होगी और तीन बॉन्ड डबल होते हैं, तीन सिंगल होते हैं और तीन जो सी एच बॉन्ड होते हैं, मतलब कि सी एच बॉन्ड की एनर्जी अलग होगी। इन सबको कैलकुलेट करने के बाद में हमें five three eight one kilo joule energy per mole हमें प्राप्त होती है। जब हम देखें कि अनुनाद ऊर्जा जो प्रायोगिक तो ये है और परिकलित इतनी है, तो ये जो ऊर्जा निकल के आती है ये अनुनाद ऊर्जा है, माने कि प्रायोगिक डेल्टा एच एफ और प्रायोगिक परिकलित डेल्टा एच एफ दोनों को कैलकुलेट करते हैं तो एक सौ इक्यावन kilo calorie kilo joule per mole जो है ये रेजोनेंस एनर्जी है। रेजोनेंस एनर्जी जो होती है वो स्थायित्व प्रदान करती है। बेंजीन की वास्तविक संरचना केकुले संरचना की तुलना में अधिक स्थायी है, क्योंकि बेंजीन की वास्तविक संरचना दो अनुनादी संरचनाओं का अनुनादी संकर है, तो ये केकुले द्वारा अनुनादी संरचना और अनुनादी बीच में संकर लगा दिया कि कहीं भी बॉन्ड हो सकता है। एंथैल्पी की ताप निर्भरता, जिसको Krichhoff समीकरण के द्वारा भी हम डिफाइन करते हैं, temperature dependency of enthalpy Kirchhoff equation. यदि किसी अभिक्रिया में उत्सर्जित और अवशोषित ऊष्मा का मान उस ताप पर निर्भर करता है जिस पर की अभिक्रिया करवाई जाती है। <clears throat> अभिक्रिया ऊष्मा की ताप पर निर्भरता Krichhoff के नियम अनुसार हम प्रदर्शित करते हैं। यदि हम बात करें कि ए से बी पर एक अभिकारक से उत्पाद बन रहा है, यदि अभिकारक और उत्पाद में समान ताप और दाब पर पूर्ण उष्माई हो तो इसको बोलते हैं delta H equal to delta B minus delta delta B minus sorry H B minus H A. इसका हम इक्वेशन लिख रहे हैं तो delta H upon D T at constant pressure equal to delta H B D T at constant pressure delta H A upon P delta at constant pressure. तो C P B C P A delta H upon D T equal to C P. यहाँ पर क्रमशः उत्पाद और अभिकारक की सांद्रता की उष्माधारिता है तो delta delta D H upon D T at constant pressure equal to delta C P. यहाँ पर डेल्टा एच पी उत्पाद और अभिकारक की स्थिर दाब पर उष्माधारिता के अंतर के बराबर होती है, तो इसको हम Krichhoff का समीकरण भी कहते हैं। ये जो समीकरण निकल के आता है इसको Krichhoff का समीकरण। इसमें स्थिर दाब पर ताप परिवर्तन कर अभिक्रिया उष्मा में परिवर्तन किया जाता है, इस अभिक्रिया की उष्माधारिता में परिवर्तन होता है। मानी delta H two plus delta H one upon T2 minus T1 is equal to delta Cp, delta H2 minus delta H1 delta Cp is equal to T2 minus T1 delta H2 is equal to delta H1 plus delta Cp T2 minus T1। युक्त अभिक्रिया में स्थिर दाब पर अभिक्रिया कराई जाने पर जो समीकरण प्राप्त हो delta V equal to zero होता है तो delta H equal to delta E के बराबर हो जाता है। इस समीकरण को हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, delta H E upon D T at constant volume equal to delta CV, D delta E2 minus E1 upon T2 minus T1 equal to delta CV। इसको पर CV और CB और CA का बीच का मिक्सर है। अतः स्थिर आयतन पर उत्पाद और अभिकारक की उष्माधारिता में अंतर आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन को दर्शाता है। इसी प्रकार हम देखते हैं delta E two equal to delta E one plus delta CV T two minus T one. उपयुक्त समीकरण में ताप परिवर्तन कर सीमित मान किंतु ताप परास अधिक होने पर, रेंज ताप की रेंज ज्यादा होने पर इसको इस तरह डिनोट करते हैं CP equal to alpha plus B beta T minus gamma T square. यहाँ पर, यहाँ पर ये जो स्थिरांक है ये यौगिक की प्रकृति पर निर्भर करते हैं। CP equal to alpha B minus alpha A alpha beta B minus beta A T gamma B minus gamma A T square, अर्थात delta CP alpha delta alpha plus delta beta T plus gamma T square. ये Krichhoff का समीकरण का मान अगर हम इसमें रखें तो delta H two minus H one equal to T one से टी टू का इंटीग्रेशन इसका किया जाता है, तो डेल्टा सीपीडीटी के द्वारा इसको सब्स्टिट्यूट करते हैं तो delta H two minus H one T one से T two alpha delta alpha plus delta beta T plus delta gamma T square D T. इस इक्वेशन को और एक्सटेंड करके लिखते हैं delta H two equal to delta H one plus delta L T two minus T one upon one upon two delta beta T two square minus T one square plus एक बटा तीन delta gamma delta gamma T two Q minus T one Q. उक्त समीकरण को Krichhoff समीकरण कहते हैं। इसकी ताप की सभी परास पर कोई सी भी रेंज में चले जाए उसके ऊपर ये लागू होता है।
और Krichhoff की समीकरण के हिसाब से देखिए कि delta H two minus H one equal to C P T two minus T one, यहाँ पर ये देखिए कि उत्पाद में से अभिकारक की ये बाकी निकाल दिया और ये निकल के आता तो डेल्टा एच परास डेल्टा एच परास इस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। धन्यवाद।